Hello everyone, welcome to Swa Education. देखो, F S S A I assistant का जो एग्ज़ाम हुआ था हमारा थर्ड नवंबर को, उसका जो रिजल्ट है वो फाइनली डिक्लेयर हो गया है। रिजल्ट हमारा कब डिक्लेयर होता है? रिजल्ट हमारा डिक्लेयर होता है थर्टीन दिसंबर को। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम ये समझेंगे कि इसका कट ऑफ क्या रहा और सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कब जाना है, ज़्यादा टाइम आपके पास में नहीं है। ये सारी इन्फॉर्मेशन इस पर्टिकुलर वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। और एक इंपॉर्टेंट बात कि अभी बहुत सारे लोग जैसे अपने मार्क्स वगैरह नहीं पता कर पा रहे हैं, तो उसको लेकर के F S S A I ने अभी स्कोर कार्ड वगैरह नहीं रिलीज़ किया है। जैसे ही उसको लेकर के कुछ अपडेट आता है तो हम आपको अपडेट कर देंगे। जैसे सी एफ एस ओ और टेक्निकल ऑफिसर में उन्होंने स्कोर कार्ड रिलीज़ किया था, तो कैंडिडेट वो जाकर के चेक कर सकते थे, ठीक है। बट वही चेक कर सकता है जिसने एग्जाम दिया था। जैसे कि ये तो लिस्ट आई है, बट इस तरीके से वो वहाँ पर नहीं करते हैं, तो आप जाकर के चेक कर पाओगे। बट देखना पड़ेगा कि वो रिलीज़ करते हैं या नहीं करते हैं। अगर करेंगे तो हम आपको अपडेट कर देंगे, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में सबसे पहले हमें जाना होगा ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहां पर हम F S S A I की वेबसाइट पे जाएंगे और वहां पर हम रिजल्ट है उसको लेकर के देखेंगे, ठीक है। सबसे पहली बात, जिनका भी सिलेक्शन हुआ है उन सभी लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशंस। तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हो या फिर आप हमें मैसेज कर सकते हो कि अगर आपको यहाँ से कुछ हेल्प मिली है पर्टिकुलर F S S A I section में। तो ये आपके सामने क्या है, ये है F S S A I की ऑफिशियल वेबसाइट। तो F S S A I की ऑफिशियल वेबसाइट है ये। इस पर्टिकुलर वेबसाइट पे आपको यहाँ पर जब आप जाओगे तो F S S A I jobs जब आप सर्च करोगे तो आपको यहाँ पर F S S A I का ये ऑफिशियल वेबसाइट जो है ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर आपको क्या शो होगा, यहाँ पर आपको सबसे ऊपर एडवर्टाइजमेंट जो शो होगा वो शो होगा short listing of candidate for document verification for the post of assistant, ठीक है, for the post of assistant. और डी आर जीरो फोर दो हज़ार इक्कीस की ये रिक्रूटमेंट है, तो यहाँ पर क्लियरली मेंशन है। अब यहाँ पर आपको एक लिंक दिया जाएगा तो जिससे आप डाउनलोड कर सकते हो और आप लिस्ट में अपना नाम वगैरह चेक कर सकते हो। बाकी और जो इससे रिलेटेड चीज़ें हैं उनको हम यहाँ पर देखते हैं। तो यहाँ पर हम करेंगे क्लिक। जब भी हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने क्या ओपन हो जाएगा, ये पी डी एफ ओपन हो जाएगा और यहाँ पर डेट भी मेंशन है। और यहाँ पर आप देखोगे कि जो कैंडिडेट है जिनको शॉर्टलिस्ट किया गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, उनका नाम है। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो देखनी है कि टोटल देखो, यहाँ पर एक बात ये देखनी है कि सबसे पहले आप देखो ये जो री एग्जाम हुआ है, सबसे पहले इसका नोटिफिकेशन तो टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में आया था, टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में पेपर हुआ था। जब नोटिफिकेशन आया था तो उस time total seventy eighty seven thousand यानी कि सत्तासी हज़ार प्लस कैंडिडेट्स के आसपास में अप्लाई करते हैं। एट्टी सेवन थाउजेंड एक बहुत बड़ा नंबर होता है। बट यहाँ पर टोटली जो अपीयर्ड होते हैं री एग्जाम में वो टोटल कैंडिडेट कितने हैं, तेरह हज़ार छः सौ उनतालीस, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप कैटेगरी वाइज देखो तो ये नंबर बहुत कम हो जाता है। कैसे कम हो जाता है, देखो आप यहाँ पर कि जो अनरिजर्व कैटेगरी की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर टोटल जो कैंडिडेट अपीयर हुए हैं एग्जाम में वो होते हैं four thousand thirty eight candidate, ठीक है। और उसके बाद में आप देखोगे कि ओ बी सी कैटेगरी की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर four thousand three hundred twenty eight candidate केवल अपीयर होते हैं इस पर्टिकुलर एग्जाम में।
ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की बात करते हैं तो यहाँ पर ग्यारह सौ निन्यानवे कैंडिडेट यहाँ पर अपीयर होते हैं इस एग्जाम में। उसके बाद में अगर हम बात करते हैं एस सी कैटेगरी तो, तो यहाँ पर अपीयर जो कैंडिडेट होते हैं वो होते हैं three thousand two hundred forty five candidate appear होते हैं, बहुत कम नंबर है। उसके बाद में देखोगे आप एस टी कैटेगरी की तो यहाँ पर केवल आठ सौ उनतीस कैंडिडेट अपीयर होते हैं। तो यहाँ पर देखो नंबर ऑफ कैंडिडेट जो अपीयर हो रहे हैं वो बहुत कम है। जैसे कि यहाँ पर इनिशियली जो अप्लाई करते थे किया था सत्तासी हज़ार के आसपास कैंडिडेट ने अप्लाई किया था। एक रीज़न ये भी रहा कि री एग्जाम में उन कैंडिडेट्स को मौका नहीं दिया गया था जिन्होंने पीछे एग्जाम छोड़ दिया था या फिर उनका छूट गया था, तो दोबारा से उनको एग्जाम देने का मौका नहीं मिला था, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पर नंबर ऑफ कैंडिडेट जो है वो काफ़ी कम हो जाते हैं और बहुत सारे लोगों को ये भी लगता था कि हो सकता है इसका रिजल्ट नहीं आएगा और ये सारी चीज़ें थी, ठीक है। बट फाइनली रिजल्ट वगैरह डिक्लेयर कर दिया है काफ़ी जल्दी। अब यहाँ पर नंबर ऑफ पोस्ट की अगर बात करें कैटेगरी वाइज, देखो टोटल पोस्ट थी इकतालीस, ठीक है, और यहाँ पर सत्रह जो पोस्ट है अनरिजर्व कैटेगरी में है, ओ बी सी में ग्यारह पोस्ट है, एस सी कैटेगरी में छह पोस्ट है, ई डब्ल्यू एस में चार है, एस सी कैटेगरी में तीन पोस्ट है टोटल। अब कैटेगरी वाइज अगर हम कट ऑफ की बात करते हैं तो यहाँ पर चार सौ अस्सी मार्क्स का पेपर था टोटल, जिसमें अनरिजर्व कैटेगरी का मार्क्स जा रहा है तीन सौ नब्बे, तो तीन सौ नब्बे, चार सौ, चार सौ दस, चार सौ पाँच के आसपास ही लग रहा था, तो वहीं पे आसपास ये जा रहा है तीन सौ नब्बे। ओ बी सी कैटेगरी की बात करते हैं तो यहाँ पर तीन सौ पचहत्तर जा रहा है, क्योंकि F S S A I वाला पोर्शन इस बार इजी आया था as as compare to previous paper जो दो हज़ार बाईस में हुआ था। एस सी कैटेगरी की बात करते हैं तो यहाँ पर तीन सौ साठ गया है, एस टी की बात करते हैं तो तीन सौ पैंतालीस गया है, ई डब्ल्यू एस की देखें तो तीन सौ अस्सी मार्क्स गया है। वी एच कैंडिडेट और जो जो कि पी डब्ल्यू बी डी की कैटेगरी में आता है वहां पर आप देखोगे तो यहाँ पर तीन सौ ग्यारह जो है वो इसकी कट ऑफ गई है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया कैटेगरी वाइज यहाँ पर जो कट ऑफ बताई गई है वो आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ आपको और देखनी है कि यहाँ पर टोटल जो कैंडिडेट है वो शॉर्टलिस्ट कितने किए गए हैं। टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट जो शॉर्टलिस्ट किए गए हैं वो सिक्सटी थ्री किए गए हैं। सिक्सटी थ्री कैंडिडेट यहाँ पर शॉर्टलिस्ट किए जाते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। जब बात आती है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की तो आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए F S S A I के हेडक्वार्टर्स में जाना होगा। तो कब जाना है आपको, देखो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रखा गया है अट्ठारह दिसंबर को। अट्ठारह दिसंबर को साढ़े नौ बजे से ये स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में आप देखोगे कि यहाँ पर फिफ्थ फ्लोर पे आपको जाना है, F S S A I headquarter F D A भवन और कोटला मार्ग न्यू दिल्ली आपको यहाँ पर जाना है। तो बहुत सारे लोग बाहर होंगे, आउट ऑफ स्टेट होंगे, कहीं भी हो सकते हैं, तो उनको यहाँ पर प्लानिंग करके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना है। उसके बाद में आप देखोगे कि जो instruction regarding the document verification candidate are directed to refer our notice, ये यहाँ पर देख लोगे। उसके अलावा आप देखोगे कि यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह होते हैं वो सब आपको लेकर के जाने हैं। मेन नोटिस में यही होता है, आपका आइडेंटिटी प्रूफ वगैरह हो गया, ये सारी चीज़ें आपको लेकर के जानी होती है, ठीक है। इसके अलावा उनतीस दिसंबर ये जो है यहाँ पर आपको वेबसाइट चेक करनी है। उनतीस दिसंबर को यहाँ पर आप देखोगे कि एक यहाँ पर दिया गया है उनतीस दिसंबर दो हज़ार बाईस का, इस वजह से मेंशन किया गया है कि जब यहाँ पर सी एफ एस ओ और टी ओ का रिजल्ट आया था तो उस टाइम पे मेंशन किया गया था ना कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए क्या क्या चीज़ें लेकर के आनी है, तो वही आपको यहाँ पर लेकर के जाना है, ठीक है। तो उसको उसका जो अगर आपके पास में नहीं है क्या क्या लेकर के जाना है, क्या क्या नहीं लेकर के जाना है, तो उसका एक स्क्रीनशॉट लेकर के हम आपको टेलीग्राम पे डाल देंगे, तो वहाँ से आप चेक कर सकते हो। बाकी आप जो लोग व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड है वो व्हाट्सएप ग्रुप में हम शेयर कर देंगे, ठीक है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो यहाँ पर इन्होंने जो उनतीस दिसंबर को जो पहला रिजल्ट आया था टेक्निकल ऑफिसर और सेंट्रल फूड सेफ्टी ऑफिसर वाला, वही सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह उसी तरीके से यहाँ पर लेकर के जाने हैं, वो बताया गया। साथ में यहाँ पर टी ए डी ए वगैरह आपको नहीं दिया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। इसके अलावा इसमें और कुछ खास इन्फॉर्मेशन हमें नहीं देखने को मिलती है, ठीक है। बाकी यहाँ पर देखो लिस्ट में सारे नाम दिए गए हैं, ठीक है, जिनका भी सिलेक्शन हुआ है सभी को कॉन्ग्रेचुलेशंस। आप हमें कमेंट करके बता सकते हो इस पर्टिकुलर वीडियो में, और इसके अलावा आप क्या कर सकते हो, इसके अलावा आप हमें मैसेज भी कर सकते हो हमारे व्हाट्सएप नंबर पे। और सभी को कॉन्ग्रेचुलेशंस जिनका सिलेक्शन हुआ है। जिनका नहीं हुआ है, जिनको लगता है कि मेरे मार्क्स इसके करीब में है, तो आपको थोड़ा वेट करना चाहिए, अभी एक लिस्ट और आएगी, ठीक है। सी एफ एस ओ में भी आई थी, टी ओ में भी आई थी और टेक्निकल ऑफिस इसमें असिस्टेंट में भी आएगी। तो बहुत सारे लोग ऐसे थे जो उन्होंने टू थाउजेंड नाइनटीन में असिस्टेंट का पेपर दिया था, उनका सिलेक्शन सेकंड थर्ड लिस्ट में करीब ये दो हज़ार इक्कीस के करीब में हुआ था। तो अगर आपको लगता है कि उसके आसपास आपके मार्क्स हैं बट लिस्ट में नाम नहीं है, तो आपको थोड़ा सा वेट करना चाहिए, ठीक है। तो ये थी इन्फॉर्मेशन। इसके अलावा जो भी अपडेट्स वगैरह आएंगे हम आपको अपडेट कर देंगे। इसके लिए आप Swa Education यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना या फिर आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना, जिससे हम वहाँ पर अपडेट कर देंगे, ठीक है। तब तक के लिए thank you, have a nice day, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।